अब हम देखते हैं कि यूज़र्स को group के अंदर कैसे डालना है। तो हम तीन group का ऐड करने वाले हैं। फिर useradd कमांड से माइनस जी से primary group, माइनस जी से primary group स्पेसिफाई कर देंगे और कैपिटल जी से हम क्या करेंगे, secondary group स्पेसिफाई कर देंगे। Password दे देंगे, जो password फाइल में से है उसको सर्च कर लेंगे और टेल से हम लास्ट वाली लाइनें देख लेंगे। फिर एक फ़ाइल बना के देखेंगे, वो देखेंगे कि बाय डिफ़ॉल्ट वो किस यूज़र को और किस group को बिलोंग करती है। तो हम इसको प्रैक्टिकली आते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, जो group ऐड जो हमारी कमांड है फिजिक्स वाली, उसको ऐड कर देते हैं। groupadd फिजिक्स वाला है। फिर हम group, तो वो उसी कमांड को हम बार बार टाइप नहीं करते हैं, तो मैथ को कर देते हैं, फिर हम केमिस्ट्री को कर देते हैं, केमिस्ट्री को कर देते हैं। तो अब हम देखते हैं कि भाई useradd हमने कह दिया कि useradd minus G physics, physics capital G, आपने क्या करना है, मैथ केमिस्ट्री, ये हम ऐड कर देते हैं। Password भी दे देते हैं इको करके, ठीक है। Password माइनस यूज़र टू को password दे दिया। अब हम टेल माइनस थ्री करके देख लेते हैं कि एक्स्ट्रा group फाइल को, तो यहाँ पे क्या कर रहा है, वो फिजिक्स group दिखा रहा है, मैथ group दिखा रहा है और हमारे पास क्या कर रहा है, केमिस्ट्री group भी दिखा रहा है। तो हम अब क्या करेंगे, किस यूज़र की तरह लॉगिन करके देखेंगे, हम जो यूज़र टू है उसकी तरह लॉगिन करके देख लेते हैं, जो भी password वन दिया है। अब आईडी करके हम देखेंगे तो वो क्या दिखा रहा है कि भी ये इसकी यूज़र आईडी ये है, ये इसकी primary जो group है वो उसकी gid दस दस है और ये किस किस group का मेंबर है, फिजिक्स, मैथ और केमिस्ट्री का। तो हम जैसे टच कमांड करके जो फाइल बनाएंगे एफ वन, तो उसके बाद एल एस माइनस एल करेंगे तो हमें क्या नज़र आ रहा है कि ये फाइल जो किस यूज़र को बिलोंग करती है, यूज़र टू को, और किस group को। हमेशा ध्यान रखना है जो फाइल होगी वो यूज़र और उसके primary group को बिलोंग करेगी। तो ये था हमारा ऐड करने का कि कैसे हमने ऐड करना है। तो इसको मैं लॉग आउट कर जाता हूँ। तो यहाँ पे भी हम स्क्रीन को क्या कर देते हैं, क्लियर कर देते हैं। तो ये हमारे पास ऐड यूज़र का हमने देखा है कि कैसे करना है कि पहले हमने shell को कस्टमाइज़ किया था, कमेंट को कस्टमाइज़ किया था, home directory को कस्टमाइज़ किया था और ये डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस थे। तो ये हमने करके देखा है सारा कुछ।